कि यह गाइज वेलकम बैक टो माई यूट्यूब चैनल तो गाइज कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे मैं बढ़िया नहीं हूँ गाइज और उसका रीजन है यह गर्मी गाइज इतनी ज्यादा गर्मी पढ़ रही है डेली में कि आपको पर में क्या बताओं मैं वैसे ही बहुत जारा इर्रीटेशन हो जाती है गर्मी से और जिस तरह की गर्मी आज बढ़ यह को बहुत बहुत ज़्ला बहुत अच्छा लगता है बटब candle च्बारी घम See के रहना इस करद्स अंदर तो बहुत तो बेकार लगता है और ऐसे राइड करते हुए चलना अचा है बाहर ही हम राइड कर रहे हैं बट जैसे भी हवा लगती रहती है तो अच्छा फील होता है गर्मी भी थोड़ी सी कम लगती है इसलिए मैं आ गया हूँ और गईज लॉक्डाउन खुलने के बाद में आप लोग भी चाते हूंगे कि बाहर जाएं और इंजॉय करें अपने मोमेंट को बट सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है डेली एंसियार में यहां पर कोई ऐसी प्लेस नहीं है जहां पर आप अपनी फैमिली के साथ जा सकें और इंजॉय कर सकें बहुत जादा जगा नहीं है है एक दो जगा जैसे इंडिया गेट आप जा सकते हैं इवनिंग के टाइम में और बहुत सारे पार्क्स हैं आपे इंद्रप्रस्ट पार्क और लुदी गार्डन है अब वहां जा सकते हैं बट वहां पर इतना जादा मज़ा नहीं आता है क्योंकि वहां पर बहुत सारी अक् करना चाहते हैं वह भी मिलेगी और भी बहुत सारी चीज़ है तो अब मैं आपको बताता हूं कि मैं किस जगह के बारे में बात कर रहा हूं हो है City Forest यह है गाजियाबाद में और इस व्लॉग में मैं आपको उसी के बारे में बताऊंगा कि वहां क्या क्या है और कैसे कैसे है तो आगे बढ़ने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए आगे बहुत ज्यादा ट्राफिक है आपको शायद कैमरे में दिख रहा होगा बहुत ही लबा जाहां में या पर तो मैं अंदर से कट ले लूँगा और आगे की तरफ इसी रोड पर मिल जाऊंगा नॉर्मली इस अंदर वाली रोड पे इतना ज़्यादा ट्राफिक रहता नहीं है यह बाहर जाम लगा हुआ है बाहर के ट्राफिक के वज़े से यहां भी ट्राफिक बहुत ज्यादा जा रहा है और यह सब लोग अंदर से ही निकलते हुए वापस इसी रोड पी मिलना चाह सब्सक्राइब करें तो यह सब्सक्राइब करते हैं और गाजियाबाद में प्रॉपर यह राजनगर एक्स्टेंशन में है और जो कनेक्टिविटी है इस फॉरेस्ट की वह मेट्रो से काफी अच्छी है तो आप डैली नचार में कहीं रहते हैं तो इजली आप पहुंच सकते हैं और जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है यहां पर वह है आप अर्थ ला और हेंडन रीवर आप इन दोनों मेट्रो सेशन से इजली यहां तक पॉच्छ सकते हो I will not और गाइज यह जगह है यह सभी एज ग्रूप के लोगों के लिए एक बैस्ट ऑप्शन है और वह इसलिए क्योंकि बच्चों के लिए यहां पर पार्क्स हैं और पार्क्स में जूले लगे हुए हैं और भी बहुत सारी अक्टिविटीज होती हैं तो बच्चे आपे इस तर हमस्तों एकन और को आरा आगर ह्याना चाहते हैं तो बोटिंग और आप्शन एगा हुप है तो यहां पर आप आने के बाद में अपने लाइफ गर अगर यहां पर आते हो तो बहुत ज्यादा रिलेक्स फिल करोगे अपनी फैमिली के साथ गाइस मैं आपको बता दू कि आज मैं सिटी फॉरेस्ट विजिट करने नहीं जाने वाला हूं आज बस मैं आपको इन्फरमेशन देने के लिए आया था कि ऐसी भी एक लोकेशन है डे मिले गा तो आप छोड़ा सा वेट कीजियें एंड गैज जो सिटी फॉरेस्ट है यह टोटल 175 एकर सकते हो कि यह कितना बड़ा होगा और इसके अंदर दो लेक्स हैं वो भी काफी बड़ी बड़ी लेक्स हैं एंड आइधिंक इसके अंदर एक वर्ट सेंचुरी भी है तो वहां पर जाकर आपको बहुत सारी वराइटी द बनाया हुआ है इसके लिए मैं कंफर्म नहीं हूँ बट आइधिंक ऐसा है यहां पर तो अगर ऐसा है तो आपको एक छोट से जू कभी इंजॉइमेंट आप ले सकते हो यहां पर जाके और जू के साथ-साथ यहां पर होर्स राइडिंग के लिए भी स्पेस बना हुआ है और लेक्स जो मैंने आपको बताई उसके अंदर वोटिंग भी होती है और पिकनिक के लिए बहुत बड़े-बड़े पार्क्स भी है यहां पर तो अबर यहां पर आके आप इंजॉइ ही करेंगे बोर हो ही नहीं सकते हैं और यहां जो टिकेट लगती है उसका प्राइज करेंगे तो आपको 10 टाइम जादा ही अच्छा लगेगा आपको अपनी फेमिली के साथ जाएंगे वहां पर तो आपका टाइम यूटिलाइज ही होगा और आप इंजॉइ ही करेंगे और अगर आप पहले जा चुके हैं तो मिरको आप कॉमेंट करके अपना एक्पिरियंस आप बताईए कि आपका शेटी फॉरेस्स में जो एक्सपिरियंस था वह कैसा रहा अच्छा रहा बुरा रहा आप जो भी लगा कमेंट करके बताईए आप मुझे आप सबको यह व्लॉग पसंद आया होगा और काफी सारे लोगों के लिए तो यह व्लॉग इंफर्मेटिव भी रहा होगा और अगर इंफर्मेटिव रहा है तो व्लॉग को लाइक शेयर कॉमेंट कर देना एंड चैनल पर नहीं हो और मेरा सिटी फॉरेस्ट विजिट करन बाइ